नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं tulsicomics की एक और मज़ेदार comics BHOOT PART 2। कुछ ही कदम चलकर बरखा बुरी तरह चकराकर गिर पड़ी। ओह नहीं, अगर होश में आने पर कांता की लाश इसे फिर दिखाई पड़ी तो न जाने ये क्या कर बैठे। उफ, क्या मुसीबत है। लाश को फिलहाल स्टोर रूम में रखना ठीक होगा। लाश स्टोर में रखने के बाद वह वापस बरखा के निकट पहुंचा। छपाक! आह! होश में आते ही बरखा बिलक उठी। ये सब क्या हो रहा है बड़े जेठ जी? जेठानी जी को क्या हुआ? किस नीच ने कत्ल कर दिया उनका? बरखा, इस वक्त तुम जाओ यहाँ से, प्लीज़ मुझे अकेला छोड़ दो, चली जाओ। ही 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 ही। कैसे चली जाऊं कमीने, कांता के बाद अब तेरा नंबर है। बुरी तरह उछलकर पलटा ही था अमर कि बरखा के तेज नाखून उसके चेहरे में गड़ गए। ही ही ही, आई! ओह, यह फिर पागल हो गई है, इस पर खून सवार है। ही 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 ही, लेकिन आज मैं इस चुड़ैल को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। क्रोध से दांत पीसता हुआ अमर हाथ में दराती लेकर पलटा ही था कि ओह नो, ये तो फिर बेहोश हो गई। सोच कह रहा है बेवकूफ़, अगर ये जिंदा रही तो तुम सबके सिरों पर मौत की तलवार बनकर लटकती रहेगी। खत्म कर दे इसे। हाँ, मैं इसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। अमर ने बरखा की गर्दन धड़ से जुदा करने के लिए हवा में हाथ उठाया। ठहर जा बेवकूफ़, क्या कर रहा है? अगर ये मर गई तो? ठीक उसी क्षण, आह! बरखा, चली जाओ, मेरे सिर पर खून सवार है, मेरी निगाहों से दूर चली जाओ। अच्छा होता जेठ जी कि आप मेरे टुकड़े कर ही डालते। आधी रात को अचानक, अ, कौन है बाहर? बरखा, जेठ जी दरवाज़ा खोलिए। बरखा, इस समय? लेकिन दरवाज़ा खोलते ही कोई भारी वस्तु उसके ऊपर गिर पड़ी। ओह, यह क्या? कांता! खौफ में डूबा अमर चीखता हुआ वहां से भागा। नहीं नहीं, यह नहीं हो सकता, मैं मरना नहीं चाहता, मुझे कोई नहीं मार सकता, मुझे कोई नहीं मार सकता। ही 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 ही। अगली सुबह मौत का सा सन्नाटा, आत्मा की गंध गुरु कपाली से छिपी न रहेगी। आप भीतर चलकर उसे देख लीजिए स्वामी। वह रही। जेठ जी, जेठानी जी, बरखा तुम ठीक तो हो ना? हाँ, लेकिन जीजी, बड़े जेठ जी व जेठानी जी, क्या हुआ उन्हें? कहीं तुमने? वे कल रात से गायब हैं। क्या? ओ नो! काल का चक्र, गुरु कपाली की तीसरी आंख अनर्थ देख रही है। पुत्री को स्नान करा के लाओ, हम अभी अनुष्ठान आरंभ करेंगे। गुरु कपाली को देरी पसंद नहीं। चलो बरखा। लेकिन जीजी, ये कौन है? सवाल मत करो बरखा, जो कहा जाए करो। बरखा सुनीता के साथ बाथरूम पहुंची। मैं टब भर लेती हूँ। लेकिन जीजी, ये सब क्यों? इसी पल सुनीता की चीख से बंगले का कोना कोना थर्रा उठा। सुनीता की चीख? अनर्थ। पाँव के एक जबरदस्त ठोकर के साथ शेखर ने बाथरूम का दरवाजा खोला। फिर क्या हुआ सुनीता, तुम चीखी क्यों? वो, वो टब में खून। शेखर का दिमाग भक से उड़ गया। खून?
एकाएक कुछ सोचकर वह छत की ओर भागा। नल ऊपर टंकी से कनेक्ट है, कहीं। शेखर, शेखर, कहाँ जा रहे हो? हम इस मनहूस बंगले में नहीं रहेंगे। शेखर ने टंकी का ढक्कन हटाया, झांका और अगले ही पल उसका चेहरा फक पड़ गया। टंकी में अमर भैया की लाश है। लाश? किसकी लाश है शेखर? अमर भैया की सुनीता। यह सुनते ही सुनीता मानो पागल हो उठी। बोल, बता कमीनी, जेठ जी को किसने मारा? बता, वरना मैं तुझे जान से मार डालूंगी। आह सुनीता, छोड़ दो, यह क्या पागलपन है? यह कुतिया हमारी जान के पीछे पड़ी है, इसी ने जेठ जी को मारा है, मैं इसे जान से मार डालूंगी। ओह आह सुनीता, छोड़ो, पागल मत बनो। नहीं शेखर, छोड़ दो मुझे, मैं इस कमीनी चुड़ैल की गर्दन दबा दूंगी। आह, होश में आओ, क्यों तमाशा बना रही हो? कपाली सब ठीक कर लेगा। फिर उसी शाम को, बोल दुष्ट आत्मा, तू कौन है? क्यों इस मासूम के सिर पर सवार है? बोल, वरना मैं तुझे जलाकर भस्म करता हूँ। एकाएक बरखा की आंखें सुलग उठी, खरखराहट के साथ चीख उठी। हम दुष्ट कपाली, जा भाग जा, वरना जान से हाथ धो बैठेगा। मैं इंतकाम की आग में जल रहा हूँ, तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मैं तुझे भी जान से मार डालूंगा। भड़ाक, उफ, जलाकर राख कर दूंगा, जो मेरे रास्ते में आएगा, जा भाग जा। आह, ये आत्मा किसी के वश में नहीं आएगी, ये अपना इंतकाम लेकर रहेगी। मैं जाता हूँ, मैं जाता हूँ। अरे हा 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 हा। दोनों फुर्ती के साथ भीतर आ गए। यह तो बेहोश पड़ी है। शेखर, मुझे डर लग रहा है, यह हमें जिंदा नहीं छोड़ेगी। उससे पहले मैं इस कमीनी को खत्म कर दूंगा। हम्म। अचानक बरखा खूनी शेरनी की तरह शेखर पर झपट पड़ी और आह ही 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 आई नहीं। वह दृश्य देखकर सुनीता चीखती हुई बाहर भागी। नहीं नहीं, बचाओ बचाओ। इधर बुरी तरह घायल शेखर लड़खड़ाता हुआ बाहर निकला और ये मुझे मार डालेगी, मुझे भाग जाना चाहिए, मुझे आह ही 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 ही। पागलों की तरह कार का दरवाज़ा खोलकर वह भीतर समा गया। अब मैं यहाँ नहीं रुकूंगा, किसी कीमत पर नहीं। आह! कार को उसने आंधी तूफान की तरह दौड़ा दिया। तभी शेखर, शेखर, रोको रोको, मुझे भी साथ ले लो। ही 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 ही। रोको रोको प्लीज शेखर, मुझे मुझे धड़ाक आई। और ठीक इसी पल दहशत से जड़ हो गए शेखर के हृदय ने धड़कना बंद कर दिया। कार बुरी तरह अनियंत्रित हुई सड़क पर लहराई और दूसरे ही क्षण एक भयानक विस्फोट के साथ उसके परखच्चे हवा में उड़ते चले गए। गश्ती पुलिस जिप्सी का सायरन हवा में गूंज उठा। इधर बरखा पागलों की तरह हंसती चली गई। हा हा हा।
हंसते हंसते अचानक बरखा पागलों के ही समान रोने लगी और उसने अपनी चूड़ियां तोड़ डाली। आज मैं विधवा का ये रूप धारण कर सकती हूँ। हाँ हाँ, मैं मैं विधवा हूँ। और बस इंस्पेक्टर साहब, उसके बाद आप आ गए। हाँ, मैं कबूल करती हूँ, मैंने एक नहीं चार कत्ल किए हैं। खुद पर नितिन का भूत चढ़ जाने का ज़बरदस्त अभिनय किया है। मैं हत्यारी हूँ। लेकिन मैं हत्यारी क्यों बनी? उन्हीं चारों दरिंदों के कारण इंस्पेक्टर। दौलत के लालच में मेरे अपाहिज पति नितिन का कत्ल कर दिया गया। शेखर, वसीयत के मुताबिक इस लंगड़े की शादी के एक साल बाद इसे इसकी जायदाद का हिस्सा मिल जाएगा। हाँ अमर भैया, हमने बरखा से इसकी शादी कर दी है। अब इसे ऊपर पहुंचाकर एक साल बाद बरखा से जायदाद हासिल करके उसे भी हाँ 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 हरामजादे, कमीने, आह, इसे उठाकर सीढ़ियों से नीचे फेंक दीजिए देवर जी। हाँ जी, जरा जल्दी कीजिए। हाँ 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 अभी लो डार्लिंग। दोनों ने उन्हें अपंगों वाली कुर्सी पर बिठा दिया और आह, कमीनों, कुत्तों, भगवान तुम्हें कभी क्षमा नहीं करेगा। अरे यह तो अभी भी जिंदा है, अब नहीं रहेगा। आह, मैं अभागिन उसी क्षण अपने पीहर से लौटी थी और वह दृश्य देखकर मेरी आंखें खून के आंसू रो पड़ी। कमीनों, कुत्तों, मैं तुमसे इंतकाम लूंगी। अभी विधवा का जोड़ा नहीं पहनूंगी मैं। नहीं नहीं नहीं। और फिर एक दिन मैंने ऐसा अभिनय शुरू कर दिया कि जैसे नितिन का भूत मुझ पर चढ़ गया है। मैं तुम सबको मार डालूंगा। हाँ हाँ हाँ। चुड़ैल दिखने के लिए सबसे पहले मैंने अपने मुंह पर बकरे का खून लगा लिया। उफ, इसके मुंह पर तो खून लगा है। चुड़ैल। अगले दिन लंच के समय मेज उलटते वक्त मैंने चुपके से एक रक्त भरा गुब्बारा मुंह में रख लिया। कांता को डराने के लिए उस पर खून की उल्टी की। कांता व अमर के बेड पर हड्डी व सिंदूर रखा। वे आने ही वाले होंगे। टेप रिकॉर्डर में नितिन से मिलती जुलती आवाज़ का भरा कैसेट डालकर उसे ऑन करके मैं चली गई। ठीक समय पर वह बजा। हाँ हाँ हाँ, एक एक कर सबको मरना होगा, सबको मार डालूंगा। कांता की छाती में कील ठोककर उसकी हत्या की। आह! टेप रिकॉर्डर में रखी कैसेट लेने के लिए मैं अमर के कमरे में जा पहुंची और बेहोशी का नाटक करते हुए अमर को डराने के लिए मैंने ही कांता की लाश का इस्तेमाल किया। जरांती से अमर को घायल किया। मुझसे बचने के लिए ही शायद अमर बर्फ से ठंडे पानी की टंकी में जा छिपा। मैंने फिर शेखर व सुनीता को मारकर अपने पति की हत्या का बदला ले लिया। हाँ इंस्पेक्टर, अब मैं भी चैन से मर सकूंगी। और फिर वह सब कुछ बहुत ही अचानक हुआ। धाएं, एक गोली चली और बरखा की खोपड़ी में घुस गई। तो यह थी tulsi comics की एक मज़ेदार comics. ऐसी ही मज़ेदार comics के लिए बने रहे मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।